गाइस कंसेप्ट बताने से पहले मैं आप लोग को विड्रॉ करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बैलेंस पे मेरा एक लाख बारह सौ छत्तीस पॉइंट है। एक हज़ार पॉइंट पे जो होता है एक रुपया, ठीक है, यानी कि मेरे पास यहाँ पे एक सौ एक रुपीज़ है। तो विड्रॉ करने के लिए सिंपली हम यहाँ पे माई वॉलेट के ऑप्शन पे जाएंगे और ऊपर हमें यहाँ पे पॉइंट सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो पहले मैं आप लोग अपना पेटीएम वॉलेट दिखा देता हूँ। आप लोग यहाँ पे बैलेंस और हिस्ट्री पे जाता हूँ और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पचासी रुपीज़ है। मैं एक बार रिफ्रेश भी करके दिखा देता हूँ। देखिए पचासी रुपीज़ हमारे पास है, ठीक है। अभी हम बैक आते हैं और अभी हम withdraw लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पे रिक्वेस्ट फॉर withdraw पे जाएंगे, उसके बाद सिलेक्ट करेंगे, अपना मोबाइल नंबर आ जाएगा पेटीएम का, वहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। अभी यहाँ पे हमें कॉइन डालना है, ठीक है। टेन परसेंट चार्जेस लगता है, तो एक लाख पॉइंट है तो हम नब्बे हज़ार पॉइंट डाल देंगे यहाँ पे, तो दस हज़ार पॉइंट जो है यहाँ पे चार्ज लग जाएगा। तो सिंपली हम नब्बे हज़ार डाल देते हैं और रिडीम पे क्लिक करते हैं। सक्सेसफुली आ चुका है, ठीक है। यानी कि हमारा अभी अभी हम पेटीएम पे जाएंगे तो देखोगे ये इंस्टेंटली हमारा यहाँ पे क्रेडिट हो गया। रिफ्रेश करते हैं सिंपली, आप देख सकते हो एक सौ पचहत्तर रुपया हो चुका है और यहाँ पे नब्बे रुपया अभी तुरंत हमारा यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। और अभी मैं Application पे भी जाकर भी यहाँ पे आप लोगों को दिखा देता हूँ, रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो नब्बे हज़ार पॉइंट आ चुका है और दस रुपया चार्ज करके अभी दो दो हज़ार दो सौ छत्तीस पॉइंट मेरा यहाँ पे बचा है। तो withdraw इंस्टेंट आता है, इतना आप लोग देख लिए हो। सो हेलो एवरीवन, अगर आप एक स्टूडेंट हो या एक बिजनेसमैन हो या एक जॉब पर्सन हो या एक हाउसवाइफ हो, ये video आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस video में मैं आप लोगों को एक ऐसा अपॉर्चुनिटी के बारे में बताने वाला हूं जहां पर आप बिल्कुल फ्री में ज्वाइन होकर के application install, application open reopen और Application Review जैसा सिंपल task करके डेली के पचास रुपीज़ तक सेल्फ अर्न कर सकते हो। और सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप एक नेटवर्कर हो या अगर आप अपने फैमिली फ्रेंड्स को ये Application रेफ़र करते हो और अगर आपके Referral code वो यूज़ करके डेली के task करते हैं तो आप पचास रुपीज़ की जगह पाँच सौ, पाँच हज़ार, इवन पंद्रह हज़ार भी अर्न कर सकते हो डेली के। ये सुनने में थोड़ा सा अजीब लग सकता है, लेकिन ये बिल्कुल पॉसिबल है। मैं आप लोगों को इस video में कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ, सो ये video को बिना स्किप करे एंड तक जरूर देखिए। तो चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट video को करते हैं स्टार्ट। ऑलराइट, तो गाइस मैं जो Application के बारे में बताने वाला हूँ उसका नाम है Real cash money. यही वो Application है जहाँ पे आपको बहुत सारे Application का task मिल जाता है, install करने का, ओपन रीओपन करने का और Review करने का। तो ये Application पे task करके पैसा कमाने के लिए सबसे पहले आपको इस Application पे Registration करना पड़ेगा या फिर ज्वाइनिंग करना पड़ेगा। तो Registration के लिए सिंपली आपको ये Application को डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। वहाँ पे जाके जैसे वो लिंक पे आप क्लिक करोगे आपको ब्राउजर से ओपन कर लेना है, तो आप डायरेक्ट डाउनलोड पेज पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। वहाँ से जाके आपको डाउनलोड करके install करना है, उसके बाद ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर वहाँ पे देना पड़ेगा। मोबाइल नंबर देने के बाद आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद आपको ईमेल आईडी पूछा जाएगा, वहाँ पे अपना एक वैलिड ईमेल आईडी डाल देना है। उसके बाद आपको Referral code पूछा जाएगा, तो जिन्होंने भी आपको ये video का लिंक शेयर किया उनका Referral code आप यूज़ कर सकते हो। ऑल्सो अगर फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे ही आप इस अपॉर्चुनिटी के बारे देख रहे हो तो मेरा आप Referral code यूज़ कर सकते हो, जो कि डिस्क्रिप्शन पे और स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, ठीक है।
तो सेम टू सेम डिस्क्रिप्शन पे कॉपी करके आपको Referral code पे पेस्ट कर देना है। Referral code जरूर आप वहाँ पे दीजिए। उसके बाद यूपीआई का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप पेटीएम यूज़ करते हो तो पेटीएम का यूपीआई आईडी वहाँ पे डाल दीजिए, और अदरवाइज़ पेटीएम अगर आप यूज़ नहीं करते हो, दूसरा आपका फ़ोन पे गूगल पे का यूपीआई है तो यूपीआई के जगह पे आप खाली रख दीजिए और टर्म एंड कंडीशन पे ओके करके सबमिट कर दीजिए, ठीक है। आप जब Registration सक्सेसफुल हो जाता है, बाद में भी आप यूपीआई का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, वहाँ पे आप डाल सकते हो किसी भी एप्लीकेशन के यूपीआई को और withdraw ले सकते हो। तो जैसे आप सबमिट पे क्लिक करोगे तो आपका Registration सक्सेसफुल हो जाता है। और अगर Registration करने में कुछ भी दिक्कत आपको आ रहा है तो मेरा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा, वहाँ से जाके ज़रूर मैसेज करिए, मैं आपका प्रॉब्लम जो है डेफिनेटली सॉल्व कर दूंगा। ऑलराइट, तो गाइस Registration हो जाने के बाद आपको यहाँ से इनकम करने के लिए सिंपल सा task करना होगा, जो कि मैंने बताया। अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन से task पे कितना पैसा मिलता है और किस तरीके से हमें वो task कंप्लीट करना है, तो बिल्कुल ध्यान से समझिए। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि कितने प्रकार के task हमें यहाँ पे दिए जाते हैं। तो बेसिकली तीन प्रकार के task हमें मिलता है, एक Application install और ओपन का, दूसरा रीओपन Application का, तीसरा Review Application का, ठीक है। एक Application install करके ओपन करने के लिए हमें मिलता है 850 पॉइंट यानी कि पचासी पैसा। एक Application रीओपन करने के लिए हमें मिलता है 550 पॉइंट यानी कि 55 पैसा, और एक Application को Review करने के लिए हमें मिलता है 750 पॉइंट यानी कि 75 पैसा। तो अगर हम थोड़ा सा कैलकुलेशन करें तो एक Application का ये तीनों task करने के लिए हमें मिलता है 2150 पॉइंट यानी कि 215 पैसा, जो कि लगभग होता है दो रुपये के आसपास, ठीक है। तो एक Application के लिए हमें दो रुपये मिल जाता है। ऐसे दिन के हमें दस Application मिलेंगे और दस Application पे अगर हम ये तीनों task करते हैं तो पंद्रह से बीस रुपये हम अर्न कर सकते हैं डेली का। ये जो इनकम है ये कॉमन है, ये डेली आपको आना ही है। और इसके बाद भी जो Application आप इंस्टॉल करते हो उसको अगर आप अपने फ़ोन पे रखोगे तो उन्हीं Application में से रीओपन का task जो है आपका बार बार आता रहेगा, ठीक है। एक Application रीओपन करने से आपको पचपन पैसा मिल जाता है। ऐसे पंद्रह बीस तीस Application का रीओपन task अगर आप कर लेते हो तो पंद्रह बीस रुपया तीस रुपया आप इधर से भी कमा लोगे। तो ये सिंपल सा task करके डेली आप चालीस से पचास रुपये तक सेल्फ अर्न कर सकते हो। तो अभी मैं ये तीनों टाइप के task आप लोगों को live करके दिखाने वाला हूँ। उससे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि task कैसे करना है। इसके रिगार्डिंग मैंने डेडिकेटेड दो ऑलरेडी video बना रखा है, नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा लिंक। अगर आप लोगों को इस video से नहीं समझ आता है कि कैसे task करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे जाके वो दोनों video आप चेक कर सकते हो, डेफिनेटली आप समझ जाओगे कि कैसे task हमें करना है। ऑलराइट, तो guys real cash money application में task करने के लिए आपको Application ओपन करना है। कुछ इस तरीके से डैशबोर्ड आपको दिख जाएंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो हमें दो सेक्शन मिला हुआ है, एक सर्च एंड इंस्टॉल का है, एक गिव Review का है, ठीक है। तो पहला जो है वो Application install करने का और ओपन रीओपन करने वाला task का है, और दूसरा Application Review करने वाला है, ठीक है। तो मैं पहले एक Application install करके ओपन वाला task भी दिखा देता हूँ और उसके बाद मैं Review वाला task भी आप लोगों को दिखा दूँगा। तो कोई भी Application install करने के लिए आपको पहला वाला सेक्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे बहुत सारा Application आपको मिल जाएगा।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो हज़ारों एप्लीकेशन है, इनमें से डेली के आपको 10 एप्लीकेशन इंस्टॉल करने हैं, ठीक है। तो जो छोटा छोटा एमबी वाला है वो आप इंस्टॉल कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है। अगर आपको कम एमबी खर्च करना है तो एक डेढ़ सौ एमबी के अंदर ही आपका पूरा task कंप्लीट हो जाएगा। कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के लिए आपको सिंपली एप्लीकेशन के नीचे मोड इन्फो का ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। देन कुछ ऐसा पेज आपके सामने आ जाएगा। उसके बाद आपको सर्च एंड इंस्टॉल के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और okay I open Play Store manually पे क्लिक करना होगा। अगर आप फर्स्ट टाइम task करोगे तो आपको परमिशन पूछा जाएगा, जिसको आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद देखिए कुछ इस तरीके से एक स्ट्रिप बन के आ जाएगा आपके डिस्प्ले के ऊपर, ठीक है। ये जो आपको कुछ कीवर्ड दिख रहा है ये इस एप्लीकेशन का कीवर्ड है, जिसके अंदर आपको एक कीवर्ड सर्च करना है प्ले स्टोर पे और ये एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना होगा, ठीक है। तो कौन सा कीवर्ड आपको सर्च करना है वो ध्यान से समझ जाइए। जो इस एप्लीकेशन का नाम है, जैसे इस एप्लीकेशन का नाम है वीडियो डाउनलोडर फॉर ट्विटर, ठीक है। तो हमें यहाँ पे देख सकते हो ये कीवर्ड भी मिल चुका है, वीडियो डाउनलोडर फॉर ट्विटर। तो इस पर हम क्लिक करेंगे तो ये कॉपी हो जाएगा, ठीक है। तो अभी करना है कि आपको सिंपली प्ले स्टोर ओपन करना है आपका। मैं यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन कर चुका हूँ। उसके बाद ये कीवर्ड पे आपको क्लिक करना है, ठीक है, जो एप्लीकेशन का नाम है। उसके बाद आपको सर्च बार पे क्लिक करके पेस्ट कर देना है और सर्च कर लेना है। तो आप देखोगे ये एप्लीकेशन हमारा यहाँ पे आ चुका है। अभी एप्लीकेशन इंस्टॉल करने से पहले एक चीज़ आपको बहुत ज़्यादा ध्यान पे रखना है कि लोगो जो है वो बिल्कुल सेम होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि नाम जो है बहुत सारे एप्लीकेशन का आपको सेम मिलेंगे, तो लोगो आपको मैच कर लेना है, ठीक है, इंस्टॉल करने से पहले। अभी देखो लोगो यहाँ पे मैच हो चुका है, तो सिंपली हम इसको इंस्टॉल कर लेंगे। तो जैसे आपका एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाता है आपको सिंपली इसको थर्टी सेकेंड के लिए ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है रियल कैश एप्लीकेशन के अंदर, तो आपको इसका पॉइंट मिल जाएगा। तो यहाँ पे थर्टी सेकेंड हो चुका है। अभी हम बैक आ जाते हैं सिंपली अपने रियल कैश एप्लीकेशन के अंदर। तो यहाँ पे हम बैक आ चुके हैं और जो task हमने कंप्लीट किया उसका 850 पॉइंट हमारा यहाँ पे रिसीव हो चुका है। आपको सिंपली कलेक्ट पे क्लिक करना पड़ेगा। तो देख सकते हो ये एप्लीकेशन हमारा इंस्टॉल हो चुका है। इसी तरीके से आपको यहाँ पे दिन के 10 एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। अब जैसे आप इंस्टॉल कर लोगे उसका तो 850 पॉइंट एक एप्लीकेशन का मिल जाता है, यानी कि पचासी पैसा मिल जाता है, ठीक है। अगर उस एप्लीकेशन को आप ओपन री ओपन वाला task करते हो तो यहाँ पे जो है उसके लिए आपको 550 पॉइंट यानी कि 55 पैसे मिलते हैं, ठीक है। तो ओपन री ओपन वाला के लिए आप सिंपली ओपन सेक्शन पे आएंगे और रिफ्रेश करेंगे तो जो एप्लीकेशन अभी आपने इंस्टॉल किया है वो आपको ओपन सेक्शन पे दिख जाएंगे। जो एप्लीकेशन हमने अभी इंस्टॉल किया वो यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो ऐसे करके आपको भी शो होने लगेंगे ओपन पे। अभी रीओपन वाला task करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली ओपन पे आएंगे तो जनरेट कोड का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक कोड जनरेट होकर आ जाएगा, ठीक है। तो ये कोड को सिंपली आपको कॉपी करना होगा और इस एप्लीकेशन के कॉन्टैक्ट टास्क सेक्शन पे जाके पेस्ट करना होगा। तो सिंपली हम इसको एक बार क्लिक करते तो देख सकते हो कोड जो है कॉपी हो चुका है। अभी ये एप्लीकेशन को हम ओपन कर लेते हैं। बिल्कुल सेम एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है, दूसरा एप्लीकेशन पे ओपन मत कर लेना। उसके बाद आपको कॉन्टैक्ट टास्क पे जाना है, ठीक है। हर एक एप्लीकेशन का कॉन्टैक्ट टास्क सेक्शन रहता है, या फिर वो थ्री लाइन पे दिखेगा या फिर सेटिंग के ऑप्शन पे आपको दिख जाएगा। कॉन्टैक्ट टास्क सेक्शन पे जाना है और वहाँ पे आपको पेस्ट करके सेंड करना है।
देखिए यहाँ पे ओपन हो चुका है पेज। अभी यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं कोड को और सेंड पे क्लिक कर देते हैं। सेंड करने के बाद आपको यहाँ पे स्क्रीन टाइम शो हो जाएगा कि ये एप्लीकेशन के कितने ऑप्शन को आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो स्क्रीन टाइम हमें यहाँ पे तीन मिला है, यानी कि इस एप्लीकेशन के तीन अलग अलग ऑप्शन को हमें क्लिक करना होगा। कई बार ये पाँच रहता है तो पाँच बार क्लिक करना होता है, कई बार ये दो रहता है तो दो बार अलग अलग ऑप्शन पे क्लिक करना होता है, ठीक है। तो सिंपली हम बैक आते हैं तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शन है, तो हम यहाँ पे सिंपली ओपन कर लेते हैं इसको और यहाँ पे कोई भी तीन ऑप्शन पे हम क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। आप यूज़ भी कर सकते हो अगर आपके यूज़फुल लगे तो एप्लीकेशन को, और अगर नहीं लगे तो सिंपली आपको बैक आ जाना है। तो सिंपली हम बैक आते हैं और फिर से देखिए मैंने तीन ऑप्शन से ज़्यादा क्लिक कर लिया। उसके बाद कॉन्टैक्ट टास्क पे आपको फिर से आ जाना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सबमिटेड सक्सेसफुली हो चुका है, ठीक है। तो सिंपली आप इसको यहाँ से रिमूव कर दीजिए और फिर से रियल कैश एप्लीकेशन के अंदर आ जाइए। अब यहाँ पे आप रिफ्रेश करेंगे तो ओपन से हट के यहाँ पे ओपन स्टेटस पे आपको शो होगा और कंप्लीटेड शो होगा, ठीक है। तो इसको हम रिफ्रेश कर देते हैं और आपको यहाँ पे अभी दिखाते हैं। देखिए यहाँ से हट चुका है। अभी ओपन स्टेटस पे जाके आप रिफ्रेश करेंगे तो जो एप्लीकेशन का अभी आपने रीओपन वाला टास्क कंप्लीट कर लिया वो आपको यहाँ पे कंप्लीटेड पे शो होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये एप्लीकेशन का भी हमने टास्क कंप्लीट किया, ये कंप्लीटेड पे शो हो रहा है। उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे कि कैसे इंस्टॉल करना है और कैसे हमें रीओपन वाला टास्क करना है। इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड video भी बना रखा है, ठीक है। अगर फिर भी कुछ समझने में नहीं आया होगा इस video पे तो आप वो वीडियो जाके ज़रूर देखिए, डेफिनेटली आप समझ जाएंगे, ठीक है। तो ये पॉइंट हमारा क्रेडिट हो चुका है वॉलेट पे। वो देखने के लिए सिंपली हम बैक आएंगे और अपने बैलेंस को जो है रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे वो अमाउंट हमें शो हो जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो शो हो चुका है। तो इतना तक तो आप समझ गए कैसे एप्लीकेशन इंस्टॉल करने वाला टास्क करना है और कैसे रीओपन वाला टास्क करना है। अभी मैं आप लोगों को रिव्यू करने वाला टास्क भी बता देता हूँ। ऑलराइट, तो गाइस रिव्यू करने के लिए आपको रियल कैश एप्लीकेशन के अंदर आना है और यहाँ पे देख सकते हो सेकंड ऑप्शन है, ठीक है। बताऊंगा कि रिव्यू वाला टास्क आपको कैसे कंप्लीट करना है। तो कोई भी एप्लीकेशन रिव्यू करने के लिए सिंपली ये सेक्शन पे आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे देखोगे बहुत सारा एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा रिव्यू करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारा यहाँ पे एप्लीकेशन आ चुका है। अब एक चीज़ ध्यान रखिए, यहाँ पे हर वक्त आपको एप्लीकेशन नहीं मिलेंगे रिव्यू करने के लिए। जब भी ये एप्लीकेशंस को रिव्यू की रिक्वायरमेंट होती है तभी यहाँ पे आपको शो होता है रिव्यू के टास्क में, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अभी बहुत एप्लीकेशन है। और एक चीज़ ध्यान रखना है आपको, जो एप्लीकेशन आप पार्ट वन पे मैंने बताया था इंस्टॉल करने वाला, इंस्टॉल करके आप अगर फ़ोन पे रखते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको रिव्यू आने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप डिलीट भी कर देते हो तो भी आपको रिव्यू आएंगे। अभी आप देखोगे तो यहाँ पे रिव्यू का ऑप्शन देखो येलो कलर का है और कुछ कुछ में रिव्यू का ऑप्शन जो है रेड कलर का है। That means जो रेड कलर का रिव्यू का बटन आपको दिख रहा है यानी कि ये एप्लीकेशंस आपने डिलीट कर दिया है, और जो येलो कलर का दिख रहा है इसका मतलब है कि ये एप्लीकेशंस आपने जो है डिलीट नहीं किया, आपके फ़ोन पे ही है।
तो अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ कैसे हमें रिव्यू करना है और कैसे 750 पॉइंट यानी कि 75 पैसा एक एप्लीकेशंस का अर्न करना है, ठीक है। तो रिव्यू करने के लिए सिंपली हम रिव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद कुछ ऐसा पेज हमारे सामने आता है। तो यहाँ पे देखिए पूरा प्रोसेस आ गया है कि क्या आपको करना है, ठीक है। तो आपको रिव्यू पे क्या लिखना है वो भी यहाँ पे दिया जाता है, आप नीचे देख सकते हो। तो मैं आपको बताऊंगा अभी क्या करना है। तो आपको सिंपली गिव रिव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप गिव रिव्यू पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा पेज आता है। अभी आपको यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे कुछ ऐसा पेज आया। अभी दो स्क्रीनशॉट आपको अपलोड करना है, ठीक है। एक रिव्यू देने से पहले और एक रिव्यू देने के बाद में। कैसे अपलोड करना होगा, स्क्रीनशॉट अपलोड करने के लिए यहाँ पे write review and capture one पे पहले हम क्लिक करेंगे। उसके बाद okay I open Play Store manually पे क्लिक करेंगे, ठीक है। एंड then start now पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो एक स्क्रीनशॉट का बटन आ गया, ठीक है। ये बटन पे क्लिक करेंगे तो स्क्रीनशॉट लिया जाएगा और एक स्ट्रिप बन के आ गया है, जहाँ पे हमें एप्लीकेशन का नाम पहले दिख रहा है और उसके बाद हमें यहाँ पे जो है एप्लीकेशन पे क्या रिव्यू डालना है वो आ चुका है, ठीक है। सबसे पहले अभी हम क्या करेंगे, प्ले स्टोर पे जाएंगे। प्ले स्टोर पे जाने के बाद हम सिंपली जो नाम है एप्लीकेशन का वो सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद हमें क्या करना है, लोगो मैच करना है, ठीक है। आप देख सकते हो दोनों लोगो सेम है, तो हम इसको ओपन करेंगे, ठीक है। ऐसा करके उसके बाद आपको ये स्ट्रिप जो है इसको कट कर देना है, ठीक है। तो कुछ ऐसा पेज आएगा आपके सामने भी, तो आपको ये स्क्रीनशॉट का जो बटन दिखता है इस पर क्लिक करना है। एक बार क्लिक करोगे तो देखो स्क्रीनशॉट कैप्चर्ड हो चुका है। अभी आपको रियल कैश एप्लीकेशन के अंदर आना है और देख सकते हो ये जो है स्क्रीनशॉट वो ऑटोमेटिक अपलोड हो चुका है। इसी तरीके से अभी write review and capture two पे हम क्लिक करेंगे, okay I open Play Store पे क्लिक करेंगे, स्टार्ट नाउ पे क्लिक करेंगे तो फिर से ये स्ट्रिप बन के आ जाएगा और स्क्रीनशॉट का बटन भी फिर से आ जाएगा। तो सिंपली बैक हम जाएंगे फिर से प्ले स्टोर पे। जाने के बाद अभी क्या करना है, सिंपली थोड़ा सा आपको यहाँ पर राइट रिव्यू का एक ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। पहले आपको फाइव स्टार रेटिंग देना है, उसके बाद ये जो आपको मिलता है स्ट्रिप पे लिखने के लिए रिव्यू पे, तो ये आपको यहाँ पे डाल देना है। तो यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं हम, ठीक है। ध्यान से समझ जाइए, फाइव स्टार देना है और जो यहाँ पे आपको मिला हुआ है वो कॉपी करके इस पर यहाँ पे आपको डाल देना है। उसके बाद सिंपली आपको पोस्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप पोस्ट पे क्लिक करते हो उसके बाद डन पे क्लिक कर देना है, तो ऐसा पेज आ जाता है, मतलब आपके रिव्यू आपको सबसे फर्स्ट में शो होने लगेंगे, ठीक है। तो अभी सिंपली फिर से ये स्ट्रिप को कट कर देते हैं, उसके लिए हम ये क्रॉस आइकन को क्लिक करते हैं तो कट हो जाता है। अभी फिर से एक स्क्रीनशॉट ले लेंगे हम, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिक स्क्रीनशॉट हो चुका है। अभी फिर से रियल कैश के अंदर आएंगे तो ये भी अपलोड हो जाएगा। देखिए अपलोड हो चुका है। अभी सिंपली हम अपलोड पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम अपलोड पे क्लिक करते हैं तो ये टास्क हमारा जो है पेंडिंग पे चला जाता है। 24 आवर के अंदर ये जो है मैनुअली चेक होते हैं, उसके बाद अप्रूव हो जाते हैं। अभी देख सकते हो screenshot have been अपलोडेड सक्सेसफुली, उसके बाद ओके कर देना है। तो जैसे आप यहाँ से यह task कंप्लीट करते हो ये इन रिव्यू पे आ जाता है और 24 आवर के अंदर इन रिव्यू होने के बाद ये कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे अप्रूव पे आपको शो होंगे, ठीक है। जैसे आप कंप्लीट कर लेते हो तो अप्रूव यहाँ हो जाएगा और उसके बाद ही आपको 750 पॉइंट आपके वॉलेट पे क्रेडिट हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे कैसे रिव्यू वाला task हमें करना है।
ऑल राइट, तो गाइस I hope कि task कैसे करते हैं इसका प्रोसेस आप लोगों को पता चल गया है। अगर फिर भी दिक्कत हो रहा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे दो अलग-अलग video का आपको मिल जाएगा task करने का प्रोसेस का लिंक, वो video आप चेकआउट कर सकते हो। ऑल्सो उसके बावजूद भी दिक्कत हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे मेरा WhatsApp नंबर मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप मुझे डायरेक्ट WhatsApp पे अपने क्वेरी सेंड कर सकते हैं, मैं उसका सोल्यूशन निकाल दूंगा। तो गाइस video के स्टार्टिंग पे मैंने आप लोगों को बता दिया था कि ये सिंपल task अगर आप करते हो तो डेली के आप चालीस से पचास रुपये तक सेल्फ अर्न कर सकते हो, लेकिन इससे ज़्यादा अगर आपको अर्न करना है तो सिंपली आपको रेफर करना पड़ेगा। जितना ज़्यादा आप रेफर करोगे उतना ही ज़्यादा आप इनकम यहाँ से ले सकते हो डेली। यहाँ पे बहुत अच्छा एक रेफरल इनकम भी दिया गया है, ठीक है।
तो का।
आप जो सेल्फ अर्निंग करते हो उससे कई गुना ज़्यादा आप यहाँ पे रेफर करके अर्न कर सकते हो। रेफरल इनकम या टीम इनकम मैं आप लोगों को थोड़ा सा शॉर्ट पे बता देता हूँ, दूसरे video पे मैं डिटेल्स में डिस्कस करूँगा, ठीक है, क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी इतना बड़ा हो चुका है। तो स्क्रीन पे आप लोग एक चार्ट देख सकते हो यहाँ पे। तो यहाँ पे डेली task का जो अर्निंग है वो दस रुपया दिया गया है, ठीक है। मैंने आप लोग को बताया कि ज़्यादा से ज़्यादा अर्न कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे मिनिमम आपको अमाउंट दिया गया है दस रुपये का, ठीक है। अगर आप खुद का भी दस रुपया अर्न करते हो और अगर टीम आप बिल्ड करते हो तो आप यहाँ पे ध्यान देना कि आप कितना ज़्यादा इनकम कर सकते हो डेली का। तो यहाँ पे आपको सेवन लेवल तक का रेफरल इनकम मिलता है। एक एग्जाम्पल के तौर पे हम समझ जाते हैं टेन बाई टेन के मैट्रिक्स पे, ठीक है। तो सपोज़ करिए आप फर्स्ट लेवल पे दस लोगों को ज्वाइन कराते हो अपने रेफरल लिंक के थ्रू, ठीक है, और वो अपने task को कंप्लीट करते हैं तो आपको कितना मिलेंगे। अभी मान लीजिए दस लोग आपने ज्वाइन कराया तो वो लोग अपना task करेंगे और हर किसी को दस दस रुपये करके मिलेंगे, ठीक है। तो उनका टोटल task अर्निंग कितना हो गया, एक सौ रुपया। अभी एक सौ रुपये में ट्वेंटी फाइव परसेंट आपको मिलेगा, तो कितना हो गया आपका डेली अर्निंग जो हो गया वो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ और मंथली सात सौ पचास रुपया, ठीक है। तो सिर्फ दस लोगों को भी अगर आप ऐड करते हो, वो अगर अपने task को कंप्लीट करता है तो उनसे ट्वेंटी फाइव परसेंट यानी कि पच्चीस रुपया आपको जो है डेली का आना स्टार्ट हो जाएगा और ख़ुद का जो आपका इनकम है वो तो आपको मिलना ही है, ठीक है। तो यहाँ पे दस लोगों के एग्जाम्पल दिए गए हैं ताकि कैलकुलेशन आपको समझ आए। बाकी अगर आप चाहो तो अनलिमिटेड डायरेक्ट यहाँ पे कर सकते हो और हर किसी से आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट मिलेगा उनका डेली का task का इनकम से, ठीक है। वैसे सेकेंड लेवल से आपको टेन परसेंट मिलता है पर पर्सन, ठीक है। अभी मान लीजिए सेकेंड लेवल पे आपका एक सौ लोग है तो एक सौ लोग अगर दस रुपये का task करता है तो एक हज़ार रुपये टोटल task अर्निंग हो जाता है। उनसे आपको टेन परसेंट मिलेगा, टेन परसेंट एक हज़ार का कितना होता है, एक सौ रुपया, ठीक है। यानी कि महीना का आपका हो जाता है तीन हज़ार रुपया और बाकी फर्स्ट लेवल से जो था वो तो आपको मिलेगा ही, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो दस यूज़र जो देखोगे वो फर्स्ट लेवल पे दस है, सेकंड लेवल पे एक सौ है, थर्ड लेवल पे एक हज़ार है। तो ये एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाया गया। बाकी जितने भी लोग आपके होंगे फर्स्ट लेवल पे या सेकंड लेवल पे या थर्ड लेवल पे या सेवन लेवल तक में, तो उन लोगों का जो परसेंटेज आपको है उस हिसाब से आपको डेली का इनकम मिलेगा।
सिर्फ कंडीशन ये है कि उनको डेली का task करना होगा और आपको भी अपने डेली का task कंप्लीट करना पड़ेगा मिनिमम दस रुपीज़ का, ठीक है। तो बाकी लेवल के कैलकुलेशन आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ठीक है। एक मैं आप लोगों को शॉर्ट पे बता देता हूँ। तो फर्स्ट लेवल पे जितने भी लोग आपके रहेंगे उनसे आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट पर पर्सन मिलेगा। सेकेंड लेवल पे जितने लोग रहेंगे उनसे आपको टेन परसेंट पर पर्सन मिलेगा। थर्ड लेवल पे जितने लोग रहेंगे उनसे आपको फाइव परसेंट पर पर्सन मिलेगा और फोर्थ लेवल पे फोर परसेंट, फाइव लेवल पे थ्री परसेंट, सिक्स लेवल पे टू परसेंट और सेवन लेवल पे वन परसेंट आपको पर पर्सन से मिलेगा, ठीक है। उन वो अगर अपने task को कंप्लीट करते हैं तो यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे दिखाया गया है पर डे का इनकम जो है अगर कैलकुलेट करते हैं हम पूरा तो यहाँ पे बारह लाख चौंतीस हज़ार छः सौ पच्चीस रुपया होता है, ठीक है। तो इतना तो छोड़ दीजिए, आप अगर इसका एक परसेंट भी कर लेते हैं तो बहुत ज़्यादा आप इनकम कर लेंगे डेली का। तो खुद भी अपना task को कंप्लीट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा रेफ़र करिए, ठीक है। अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप रेफ़र नहीं कर पाते हो, सिर्फ घर के दो तीन चार फ़ोन है तो उन पे भी आप रेफ़र कर दो और अलग-अलग मोबाइल से रजिस्टर करा के अलग-अलग फ़ोन पे आप task कंप्लीट करो तो रेफरल इनकम भी मिलेगा और सेल्फ इनकम भी मिलेगा। अच्छा खासा इनकम आप डेली का कर सकते हो। एक और इम्पोर्टेंट चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ, एक मोबाइल फ़ोन पे एक ही आईडी रजिस्टर करिए। ऐसा नहीं कि आप एक मोबाइल फ़ोन पे एक आईडी से task कर रहे हो फिर दूसरे आईडी लॉगिन कर रहे हो, दूसरे आईडी, ऐसा मत करना, ना तो आपका सब आईडी जो है वो ब्लॉक कर दिए जाएंगे। तो ये चीज़ आप हमेशा ध्यान पे रखना। और इसके अलावा रिवार्ड इनकम भी आपको मिल जाता है जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो। ऑलराइट, तो गाइस मैं रिवार्ड का भी आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे फोर लेवल तक का आपको रिवार्ड इनकम भी मिलता है। ये जो है अभी प्रमोशन के लिए है, ये आने वाले टाइम पे नहीं रहेगा। तो अभी आप लोग समझ लो एक से चार लेवल तक ये टारगेट अगर आप इन दिनों में पूरा करते हो तो आपको यहाँ पे रिवार्ड भी मिलता है। जैसे भी फर्स्ट लेवल है, फर्स्ट लेवल तीन दिन के अगर अगर आप दस डायरेक्ट कर देते हो तो आपको पचास रुपीज़ मिलता है। पाँच दिन के अंदर अगर आप बीस डायरेक्ट करते हो तो आपको दो सौ रुपीज़ मिलते हैं। दस दिन के अंदर अगर आप पचास डायरेक्ट कर लेते हो तो आपको पाँच सौ रुपीज़ मिलते हैं, ठीक है। इसी तरीके से जो आपने पचास डायरेक्ट किया है उसको अगर आप टीम बनाने के लिए मोटिवेट करते हो और वो अगर टीम बनाते हैं, यानी कि सेकेंड लेवल पे अगर आपका एक सौ लोग हो जाते हैं दस दिन के अंदर तो आपको छः सौ रुपया मिलता है। और इसी तरीके से दो सौ लोग अगर सेकेंड लेवल पे हो जाते हैं पंद्रह दिन के अंदर तो आपको एक हज़ार मिलते हैं। पाँच सौ लोग अगर बीस दिन के अंदर हो जाते हैं तो दो हज़ार मिलते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप देख सकते हो फोर लेवल तक का यहाँ पे आपको रिवार्ड बोनाजा मिलता है। और इनमें से कोई भी टारगेट अगर आप पूरा करते हो तो सिंपली आपको कस्टमर सपोर्ट से कांटेक्ट करना पड़ेगा, आपका आईडी और आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर सेंड करना पड़ेगा, तो वो लोग चेक करेंगे। और अगर सच में आप ये टारगेट पूरा कर लेते हो तो आपके जो है वॉलेट पे आपको अमाउंट दिया जाएगा।
एंड
गाइस ये सिस्टम जो है बिल्कुल प्रैक्टिकली है, बिल्कुल आप यहाँ पे task करोगे तो ही इनकम आएगा, आपका टीम task करेगा तो ही इनकम आएगा, ठीक है। task करने से ही कंपनी को इनकम जनरेट होगा तो आपको कंपनी पैसा दे पाएगा, ठीक है। दूसरे प्लान की तरह ये प्लान नहीं है। दूसरे प्लान में क्या होता है, आप लोग ज्वाइन होते हैं उनके पैसे से आपको सिर्फ सर्कुलेट किया जाता है, लेकिन यहाँ पे वैसा नहीं है। यहाँ पे मनी जनरेट होता है और वो मनी आपको दिया जाता है और इन्वेस्टमेंट आपको बिल्कुल जीरो करना पड़ रहा है, तो रिस्क भी यहाँ पे बिल्कुल जीरो है।
ऑल राइट, तो गाइस अभी मैं आप लोग को विड्रॉ करने का प्रोसेस बता देता हूँ। तो वीडियो का स्टार्टिंग पे ही मैंने आप लोगों को लाइव विड्रॉ करके दिखा दिया था, लेकिन अभी मैं आप लोगों को प्रोसेस के साथ साथ जो है जो भी इसका टर्म एंड कंडीशन है विड्रॉ का वो भी मैं बता देता हूँ, ठीक है। जितना आप विड्रॉ करोगे उसका टेन परसेंट चार्जेस यहाँ पे लगता है, ठीक है। मान लो आपके पास ग्यारह हज़ार पॉइंट है तो आप दस हज़ार पॉइंट विड्रॉ कर पाओगे, क्योंकि एक हज़ार पॉइंट जो है आपका चार्ज लग जाता है, ठीक। दूसरा कंडीशन है मिनिमम विड्रॉ वन रुपीज़ है, लेकिन विड्रॉ लेने के लिए डेली आपको दस हज़ार पॉइंट यानी कि दस रुपये का काम करना होगा, ठीक है। और अगर आप डेली के दस रुपये का काम करते हो तो आप विड्रॉ भी ले पाओगे, मिनिमम वन रुपीज़ है, और आपकी टीम से भी जो रेफरल इनकम है वो भी ले पाओगे, ठीक है। दस रुपये का काम अगर आप डेली के नहीं करते हो तो आपके टीम के इनकम भी नहीं ले पाओगे और डेली विड्रॉ भी नहीं कर पाओगे। और दस रुपये का काम करना बहुत ही आसान है। दस एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करके ओपन रीओपन वाला टास्क कंप्लीट करोगे और रिव्यू का टास्क आपको मिलेगा तो वो भी कर लोगे, तो आराम से दस रुपये की जगह क्या आप पंद्रह बीस रुपये तीस रुपया भी सेल्फ अर्न कर लोगे ईजिली, ठीक है। तो विड्रॉ करने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको माई वॉलेट का सेक्शन मिलता है, इस पर आपको आ जाना है। अभी आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट फॉर विड्रॉल पे क्लिक करना होगा। नीचे आपको अपना हिस्ट्री दिख जाएगा जो भी आपने पहले विड्रॉ किए होंगे, ठीक है। देन आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। अभी फ़िलहाल पेटीएम के थ्रू ये विड्रॉ दे रहे हैं, लेकिन बहुत जल्द यहाँ पे आपको दूसरे यूपीआई आईडी का भी ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप दूसरे यूपीआई आईडी के थ्रू भी विड्रॉ ले पाओगे। तो यहाँ पे सिंपली इस पर क्लिक करना है, आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको कॉइन डालना है, ठीक है। अभी जैसे कि मैंने बताया था टेन परसेंट चार्जेस लगते हैं, तो मेरा यहाँ पे चार हज़ार पॉइंट है, तो मैं यहाँ पे तीन हज़ार डाल देता हूँ, कुछ यहाँ पे चार्जेस भी लग जाएंगे, ठीक है। तो सिंपली रिडीम पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे देख सकते हो रिक्वेस्ट सक्सेसफुली हो चुका है। अभी पेटीएम पे लेके मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो हम अभी पेटीएम पे आ चुके हैं। अभी यहाँ पे पासबुक पे हम जाते हैं और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये तीन रुपये अभी यहाँ पे क्रेडिट हो चुका है। टाइम भी आप लोग देख सकते हो, ये इंस्टेंट होता है, ठीक है। ये ऑटोमेटिक है तो ये इंस्टेंट आ जाता है, ठीक है। तो बिल्कुल आसान प्रोसेस है विड्रॉ करने का भी। आई होप आप लोग समझ गए होंगे।
तो आई होप कि पूरे प्लान डिटेल्स आपको पता चल गया होगा। कुछ भी आपको जानना है तो आप कमेंट पे बता सकते हो। ऑल्सो व्हाट्सअप नंबर भी आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से जाके आप मुझसे व्हाट्सअप पे कांटेक्ट भी कर सकते हो। और कंपनी के डेली जूम मीटिंग होते हैं जहाँ पे प्लान प्रेजेंटेशन दिया जाता है और सारा प्रोसेस प्रैक्टिकली लाइव करके दिखाया जाता है। तो अगर जूम मीटिंग का लिंक आपको चाहिए तो व्हाट्सएप पे जरूर मैसेज कर देना, मैं आपको लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। और गाइस एक वीडियो बनाने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ता है, बहुत एफर्ट देना पड़ता है, तब आप लोगों के सामने अच्छे तरीके से उसको प्रेजेंटेशन कर पाता हूँ। तो अगर वीडियो हेल्पफुल लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ना। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।